हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम लाए हैं class7th के विज्ञान का अगला टॉपिक। अगला टॉपिक है मृदा में पोषक तत्वों की पुनःपूर्ति। जैसा कि आप जानते हैं कि यह एनसीईआरटी के पहले लेसन में, अर्थात पादपों में पोषण, और बिहार बोर्ड के छठे अध्याय में पौधों में पोषण के अंतर्गत आता है। तो चलिए शुरू करते हैं। मृदा में पोषकों की पुनः पूर्ति किस प्रकार होती है? क्या आपने किसानों को अपने खेतों में अथवा माली को बगीचे के लॉन एवं गमलों में खाद अथवा उर्वरक डालते देखा है? क्या आप जानते हैं कि वे इन्हें मृदा में क्यों मिलाते हैं? आप पढ़ चुके हैं कि पादप मृदा से खनिज पोषक तत्व अवशोषित करते हैं, अतः मृदा में इनकी मात्रा लगातार कम होती जाती है। उर्वरक एवं खाद में नाइट्रोजन, पोटेशियम, फास्फोरस जैसे पोषक तत्व होते हैं। पादपों द्वारा लगातार उपयोग किए जाने के कारण मृदा में इनकी मात्रा धीरे-धीरे कम हो जाती है। इसलिए मृदा को इन पोषक तत्वों से समृद्ध करने के लिए भूमि में उर्वरक तथा खाद मिलाने की आवश्यकता होती है। यदि हमें पादप के पोषण की आवश्यकता के बारे में ज्ञान हो तो हम न केवल पादपों को उगा सकते हैं बल्कि उन्हें स्वस्थ भी रख सकते हैं। हमारे खेतों में बहुत तरह के फसल लगते हैं। सभी फसल को अपने अपने ज़रूरत के हिसाब से पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। इसीलिए इन पोषकों को पूर्ति के लिए हम ऊपर से खाद डालते हैं या उर्वरक डालते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि मृदा में जो पोषक तत्व मौजूद हैं उनका इस्तेमाल ये पौधे लगातार करते रहते हैं, जिस कारण से अगली फसल को उन उन पोषक तत्वों की कमी हो जाती है। अतः हमें उर्वरक या खाद का इस्तेमाल करना पड़ता है। इसीलिए हमें यह जानना बहुत ही आवश्यक है कि किन पौधों को किन पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। उन्हीं आवश्यकता के अनुसार हम उन्हें खाद या उर्वरक की पूर्ति कर सकते हैं, उन तत्वों अर्थात पोषक तत्वों की पूर्ति कर सकते हैं। आइए देखते हैं आगे। पादपों को प्रोटीन बनाने के लिए सामान्यतः नाइट्रोजन की अधिक आवश्यकता होती है। फसल कटाई के बाद मृदा में नाइट्रोजन की कमी हो जाती है। यद्यपि वायु में नाइट्रोजन गैस प्रचुर मात्रा में उपलब्ध होती है, परंतु पादप इसका उपयोग उस प्रकार करने में असमर्थ होते हैं जैसे वे कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग करते हैं। पौधे नाइट्रोजन को विलेय रूप में ही अवशोषित कर सकते हैं। कुछ जीवाणु जो राइजोबियम कहलाते हैं, वायुमंडलीय नाइट्रोजन को विलेय पदार्थों में परिवर्तित कर देते हैं।
परंतु राइजोबियम अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकते। ये चना, मटर, मूंग, सेम तथा अन्य फलीदार पादपों के जड़ों में रहते हैं तथा उन्हें नाइट्रोजन की आपूर्ति करते हैं। अधिकतर दालें फलीदार पादपों से प्राप्त होती है। इसके बदले पादप राइजोबियम जीवाणु को आवास एवं खाद्य प्रदान करते हैं, अतः उनमें सहजीवी संबंध होता है। इस संबंध का किसान के लिए विशेष महत्व है। दालों की फसलों के लिए उन्हें मृदा में नाइट्रोजनी उर्वरक देने की आवश्यकता नहीं पड़ती। यही नहीं, दाल की फसल उगाने के बाद अगली फसल के लिए भी सामान्यतः उर्वरकों की आवश्यकता नहीं रहती है। इस तरह से हमने समझा कि बहुत सारे ऐसे पौधे होते हैं जिनमें नाइट्रोजन की आवश्यकता अधिक होती है और हमारे वायुमंडल में नाइट्रोजन अधिक मात्रा में है, लगभग 78 परसेंट। परंतु जिस तरह से पौधे कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण कर लेते हैं, उस तरह से नाइट्रोजन को ग्रहण करने में ये असमर्थ होते हैं। इसीलिए नाइट्रोजन को वो इस प्रकार न ग्रहण करके एक विलय के रूप में जड़ों द्वारा खींच करके उपयोग करते हैं। इसीलिए मृदा में नाइट्रोजन का होना आवश्यक है। अब नाइट्रोजन मृदा में कैसे जाता है, इसे हम nitrogenCycle से समझ सकते हैं। इस नाइट्रोजन चक्र में राइजोबियम नाम का जीवाणु जो है बहुत ही मददगार होता है और पौधों में जो फलीदार पौधे होते हैं उनके साथ ये सहजीवी संबंध बनाते हैं। वे पौधे इन्हें आवास और खाद्य प्रदान करते हैं और बदले में ये राइजोबियम उन्हें नाइट्रोजन प्रदान करते हैं। तो आइए समझते हैं nitrogenCycle को। यह नाइट्रोजन के साइकिल का डायग्राम है जिसे हमने इंटरनेट की सहायता से डाउनलोड किया है। यह nitrogenCycle जो है बायजूस द्वारा निर्मित किया गया है। तो आइए देखते हैं किस प्रकार से nitrogenCycle काम करता है, अर्थात नाइट्रोजन का स्थिरीकरण किस प्रकार होता है। तो सबसे पहले जैसा कि हम जानते हैं कि वायुमंडल में नाइट्रोजन मौजूद होता है। वायुमंडल में जो नाइट्रोजन गैस मौजूद होता है उन्हें कुछ जीवाणुओं द्वारा एन एच थ्री में बदल दिया जाता है। उसके बाद फिर कुछ जीवाणुओं द्वारा एन एच थ्री को एन ओ थ्री में बदला जाता है। एन ओ थ्री से फिर कुछ जीवाणु जो है उन्हें एन टू गैस में अर्थात नाइट्रोजन गैस में बदल देते हैं। ये तो nitrogenCycle का मुख्य क्रम था, परंतु कुछ नाइट्रोजन जो है वो पौधों द्वारा ग्रहण जो किए जाते हैं उन पौधों में मौजूद होता है। फिर पौधों को कुछ प्राणी ग्रहण करते हैं तो उन प्राणियों में भी मौजूद होता है। तो प्राणियों और पौधों के नश्वर होने के कारण या फिर उनके मल मूत्र त्याग से हमें नाइट्रोजन के कुछ यौगिक मिलते हैं, जैसे एन एच फोर मिलते हैं, एन ओ टू मिलते हैं। तो फिर उनका क्या होता है, जीवाणुओं द्वारा स्थिरीकरण किया जाता है और एन ओ थ्री में बदला जाता है, फिर उसे जीवाणुओं द्वारा नाइट्रोजन गैस में बदल दिया जाता है। तो यही क्रम लगातार चलते रहता है और नाइट्रोजन की हमारे पृथ्वी पर स्थिरीकरण अर्थात पुनः पूर्ति होती रहती है।
तो इस तरह से इस अध्याय में हमने पढ़ा कि अधिकतर पादप स्वपोषी होते हैं, बहुत कम ही पादप अन्य पोषण प्रणाली अपनाते हैं, जैसे कि परजीवी एवं मृतजीवी। परजीवी तथा मृतजीवी जो होते हैं पादपों से पोषण प्राप्त करते हैं और जितने भी प्राणी हैं हमारे वो अपने भोजन के लिए या तो पादप पर निर्भर हैं या किसी अन्य प्राणी पर निर्भर हैं। इस तरह से प्राणियों में विषमपोषी पोषण पाया जाता है। तो हम कह सकते हैं कि जितने भी कीट पक्षी पौधे हैं वो आंशिक विषमपोषी होते हैं। तो जो पौधे होते हैं वो आंशिक विषमपोषी होते हैं, पूर्णतः विषमपोषी नहीं होते हैं। इस तरह से हमने क्या सीखा, सभी जीवों की खाद्य की आवश्यकता होती है। इसका उपयोग क्या करते हैं, वृद्धि और शरीर के लिए ज़रूरी है और आवश्यक ऊर्जा के लिए ज़रूरी है। हरे पादप जो होते हैं प्रकाश संश्लेषण करते हैं और अपना खाद्य स्वयं संश्लेषित कर संश्लेषित करते हैं, अर्थात स्वयं बना लेते हैं। हरे पादप जो होते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, जल और खनिज जैसे जो पोषक तत्व हैं वो सरल रासायनिक पदार्थों का उपयोग कर, ये सरल रासायनिक पदार्थ होते हैं उनका उपयोग खाद्य संश्लेषण करते हैं और जटिल रासायनिक पदार्थ बनाते हैं। प्रकाश संश्लेषण के लिए क्लोरोफिल एवं सूर्य का प्रकाश अनिवार्य रूप से मौजूद होना जरूरी है। कार्बोहाइड्रेट जैसे जटिल रासायनिक पदार्थ प्रकाश संश्लेषण के उत्पाद होते हैं। प्रकाश संश्लेषण के प्रक्रम में क्लोरोफिल की सहायता से पत्तियों द्वारा सौर ऊर्जा का संचयन किया जाता है, अर्थात जो सौर ऊर्जा जो है वो क्लोरोफिल द्वारा ही पकड़ लिया जाता है और उसका उपयोग किया जाता है। उसके बाद प्रकाश संश्लेषण में ऑक्सीजन उत्पादित होती है। इस ऑक्सीजन का उपयोग सभी जीवों द्वारा उनकी उत्तरजीविता के लिए किया जाता है, अर्थात ऑक्सीजन जो है बहुत ही आवश्यकता है, आवश्यक है और मनुष्य और प्राणी जो है इसी ऑक्सीजन से जिंदा है और अभी इस वर्तमान समय में ऑक्सीजन का आप महत्व समझ सकते हैं। कवक अपना पोषण मृत एवं अपघटित जैव पदार्थों से प्राप्त करता है, वे मृतजीवी कहलाते हैं। ये कोई भी सड़ने करने वाली चीज़ों पर बैठ जाते हैं और उन्हें अपघटित कर लेते हैं। अमर बैल जैसे पादप परजीवी हैं, वे परपोषी पादप से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। कुछ पादप एवं अन्य सभी जीव अपने पोषण हेतु दूसरे जीवों पर निर्भर करते हैं, अतः विषमपोषी कहलाते हैं, जैसा कि हमने इसे पढ़ लिया है। तो इसी के साथ हमारा यह वीडियो समाप्त होता है। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आता हो तो प्लीज़ लाइक करें।